BP Ashok साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि पर्याप्त राजनीतिक प्रतिनिधित्व क्या है?
देखिए, बड़ा ही एकेडमिक और बहुत ही प्रासंगिक सवाल है आपका। इस पर चर्चा भी काफ़ी, एक पूर्व राष्ट्रपति ने भी अभी इस चीज़ को छेड़ा था और इस पर लगभग 20 साल पहले मैंने स्टडी की थी और उसमें किताब भी लिखी थी, इंडिया अनरिप्रेजेंटेड। जो Political representation है और डेमोक्रेसी, उसका एक दूसरे से चोली दामन का साथ है। हम डेमोक्रेसी को अगर अच्छा करना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, तो रिप्रेजेंटेशन बेहतर होना चाहिए, पर्याप्त होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए। जब हम तुलना करते हैं अन्य देशों के जो रिप्रेजेंटेशन है उसकी लिस्ट से, तो सबसे पहले अगर हम इंग्लैंड को लें तो इंग्लैंड के अंदर जो जनसंख्या है वो करीब 5.5 करोड़ की है और उनके प्रतिनिधियों की संख्या 1500 के लगभग है। और हमारे देश के जो प्रतिनिधि हैं उनकी संख्या 795 से 802 तक रहती है। और जो जनसंख्या है हमारी वो करीब 135 करोड़ के आसपास है। अगर हम अमेरिका की तरफ देखें तो अमेरिका की जनसंख्या 41.5-42 करोड़ है, उससे के आसपास ही रहती है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा, और उनके जो प्रतिनिधि हैं वो 535 हैं। फ्रांस की जनसंख्या 6.5 करोड़ है, उसके 903 प्रतिनिधि हैं। हमारे देशों से लगातार आप तुलना भी करते रहिए, सभी को ये इस एकेडमिक सवाल में हिस्सा लेने की बहुत ही आवश्यकता है। जब हम देखते हैं इटली, वहाँ की भी जनसंख्या 6.5 करोड़ है और जो उनके प्रतिनिधियों की संख्या 1865 है। हमारा जो पड़ोसी राष्ट्र है पाकिस्तान, वहाँ की जनसंख्या 16.5 करोड़ के आसपास है और 342 के आसपास वहाँ प्रतिनिधि हैं। बांग्लादेश भी हमारा हिस्सा रहा है, वहाँ भी अगर कंपेयर करके देखें तो 350 प्रतिनिधि हैं और जनसंख्या 17.5 करोड़ है। इसी तरह श्रीलंका को देखेंगे तो करीब 2 करोड़ 25 लाख के आसपास जनसंख्या है, 225 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वहाँ पर होते हैं। नेपाल में भी काफ़ी ज़्यादा है, भूटान का तो तुलना ही नहीं कर सकते, भूटान की जनसंख्या के हिसाब से बहुत ज़्यादा प्रतिनिधि हैं वहाँ पर। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो कंपैरिजन है वो है चाइना के साथ, वो 2980 या लगभग 3000 के आसपास प्रतिनिधि हैं और जनसंख्या हमसे थोड़ी सी ज़्यादा है, करीब 135 करोड़ से कुछ ज़्यादा है। तो और हमसे लगभग लगभग 4 गुना प्रतिनिधि हैं वहाँ पर। प्रतिनिधि अधिक होने से प्रतिनिधि एक तो एक्सेसिबल होते हैं पहुँच के भीतर, और उनको लॉयल होना पड़ता है, वो किसी वेव के सहारे नहीं रहते, क्योंकि कोई भी वेव है निश्चित रूप से उस वेव की से दिक्कत डेमोक्रेसी को हो सकती है। और ये कोई मैं किसी राजनीतिक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कह रहा, मैं एक राजनीतिक शास्त्र के विद्यार्थी की तरह से कह रहा हूँ।
कि हम अगर एकेडमिक डिस्कशन करने लगें तो ये बेटर रिप्रेजेंटेशन के लिए सही बात निकल के आए लोगों के अंदर, उनकी क्या वॉइस है, वो किसी वेव का अगर गुलाम होगी, उस पर जुड़ करके चलेगी तो वो ईमानदार वेव नहीं होगी और ईमानदार डिसीजन नहीं होगा जनता की तरफ से, वोटर की तरफ से। और अगर जनसंख्या ज़्यादा होगी तो निश्चित रूप से हर वर्ग, चाहे कमज़ोर हो चाहे ताकतवर हो, किसी भी तरह के, चाहे महिलाएं हों, वो हर तबके को यह मौका मिलेगा कि वो अपने प्रतिनिधि से मिल सकें, अपने प्रतिनिधि से सवाल पूछ सकें। और इसमें लोकतंत्र की सफलता बहुत हद तक शामिल है। पर्याप्त प्रतिनिधित्व के लिए आवश्यक है जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ हैं वो छोटी हों या उनकी संख्या बढ़ाई जाए, क्योंकि वोट जब कॉन्स्टिट्यूएंसी छोटी होती है तो वोट अपने आप ऊपर बढ़ती है, वोट की कीमत बढ़ती है, वैल्यू ऑफ वोट जो है वो ऊपर बढ़ेगी कॉन्स्टिट्यूएंसी अगर छोटी होगी तो। इसी तरह से निश्चित रूप से पर्याप्त प्रतिनिधित्व की बातें जो है, बहुत बड़ा डिस्कशन है ये, लेकिन इसकी समरी यही है कि कॉन्स्टिट्यूएंसी छोटी हो। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर भी यही चाहते थे कि लोगों का जो रिप्रेजेंटेशन है उसको ठीक करने के लिए पब्लिक ओपिनियन को वैल्यू दिया जाना ज़रूरी है, और जो मेथड है रिप्रेजेंटेशन का वो इस तरह का हो कि चाहे माइनॉरिटी हो चाहे मेजॉरिटी हो, सबको रिप्रेजेंटेशन मिले, और पीपल्स का रिप्रेजेंटेशन भी हो, उनके पब्लिक ओपिनियन का भी हो, और सभी तबकों का रिप्रेजेंटेशन हो। डॉक्टर अंबेडकर यही चाहते थे और मैं समझता हूँ कि एकेडमिक रूप से इसकी बड़ी आवश्यकता है। अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी छोटी होती है तो जो लॉ एंड ऑर्डर में पुलिस को बहुत कुछ झेलना पड़ता है और लोगों की मांग पूरी नहीं हो पाती, वो वही है कि वो उनके जो असली प्रतिनिधि हैं वो उन तक पहुंच नहीं पाते, उनको समझ नहीं पाते। अगर प्रतिनिधित्व जो क्षेत्र है, रिप्रेजेंटेशन एरिया, वो अगर छोटा होगा तो उनकी बात वहाँ तक पहुँच पाएगी और पूछ पाएगा वोटर भी कि हाँ मेरे लिए आपने क्या किया, या मेरी गली, सड़क, डेवलपमेंट, सारे सवाल हैं वो पूछेगा। फिर इस तरह की वेव्स जो सांप्रदायिक हैं, जातिवादी हैं, इन सब से छुटकारा मिल करके लोग अपनी जो मूलभूत समस्याएं हैं उनको लेकर के लोग जो पॉलिटिकल यात्रा है, जो राजनीतिक यात्रा है, उसको करेंगे। Thank you.
Janvad times की सभी खबरों को लगातार देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।